सभा सांसद हैं अभी वर्तमान में प्रदीप बलमुचू, उनसे ही जानते हैं, कांग्रेस के ओर से सांसद हैं और उनसे ही जानते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर खेल होता है। आंकड़ों का, आंकड़ों की बाजीगरी सभी को मालूम है। ऐसे में प्रदीप जी ये बताइए, आंकड़े क्या कहते हैं? आंकड़े बीजेपी के पास नहीं है, फिर भी उन्होंने दो कैंडिडेट उतार दिए हैं, प्रदीप संथोलिया को और समीर उरांव को। ऐसे में कैसे धीरज साहू को आप जीत जीत, जीत दिला पाएंगे?
आपने दो सवाल किया, एक तो बीजेपी ने दो उम्मीदवार दिए हैं और एक धीरज प्रसाद साहू, वो कैसे जीतेंगे। इसमें सिर्फ मेरा इतना ही कहना है कि राजनीति में सब कुछ जायज़ है, ऐसा हम लोग मानते हैं कि श्याम दंड भेद सब कुछ जायज़ माना जाता है। मगर बीजेपी की तरफ देखें तो डे वन से, चाहे वो राज्य सरकार में रघुवर की सरकार बनी हो, चाहे केंद्र में मोदी की सरकार बनी हो, लगातार थकते नहीं हैं बोलते बोलते कि हम कोई भी भ्रष्टाचार टॉलरेट नहीं करेंगे, कोई भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा नहीं देंगे, कोई भी उससे समझौता नहीं करेंगे। लगातार हर हर दिन ये मैसेज देते हैं वो लोग। और अगर आप राज्यसभा को देख लें तो ठीक उसके विपरीत काम कर रहे हैं कि आपके पास आंकड़े नहीं हैं, उसके बावजूद भी आपने दो उम्मीदवार दे दी। इसका मतलब कि आप धन बल का और जो सत्ता का जो ताकत है उसका उपयोग करना चाहते हैं।
लेकिन पिछली बार तो बीजेपी जीत जीत चुकी थी, आंकड़े नहीं थे, फिर भी आपके विधायकों ने धोखा दिया। उसके बाद से जो तमाम परिस्थितियां आई वो वहां पे देखने को मिली।
ठीक आपने कहा, हमने उसी से उसी से सीखा है ना, जो पिछली चुनाव हुए थे जिसमें हमारे पास आंकड़े होने के, उसके पास आंकड़े नहीं होने के बाद भी वो जीत गए थे और हमारे विधायक कहीं से कहीं इधर से उधर हुए थे। इसका मतलब क्या कि सत्ता के लोग, जो बीजेपी के लोग धन बल का प्रयोग करना चाहते हैं, और आप, मैंने कहा कि आप भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। आप ये मत कहिए ना, हम तो बोलते सब जायज है, राजनीति में वोट में सब कुछ जायज है, मगर आप ये क्यों कहते हैं कि हम जीरो टॉलरेंस में काम करें, भ्रष्टाचार में कोई समझौता नहीं करेंगे? ये मत कहिए। आप बोले कि हम जो भी ताकत होगा धन बल से हम जीतेंगे, आप जितना मेरा एक लक्ष्य है वो आप कहिए। मगर आप कहेंगे कि नहीं, हम एकदम जीरो टॉलरेंस में काम करेंगे, कोई भ्रष्टाचार को हम बढ़ावा नहीं देंगे, और उसके बाद फिर काम करेंगे ठीक उल्टा। इसलिए मैंने कहा कि हम इससे नहीं डरते हैं। अब इस बार कर लें ना, अभी तो हमने कहा कि पिछले बार हम लोग ने धोखा खाया है, कहीं ना कहीं धन बल का प्रयोग उन्होंने किया जिसके चलते गड़बड़ियां हुई है, जो सबको पता है। और आज हम ये बहुत दावे के साथ कहते हैं, हम लोगों ने पूरे जो विपक्ष के लोग हैं, हम लोगों ने सबसे बातचीत किया है, और सिर्फ यही चुनाव नहीं, हम लोग एकता का परिचय दिया है, और सिर्फ इसी चुनाव के लिए नहीं, आने वाले विधानसभा और लोकसभा दोनों चुनाव में हम लोग यही एकजुटता के साथ, जो विपक्ष की एकजुटता है, इसको बनाए रखेंगे और इसी एकता के साथ हम आगे चुनाव लड़ेंगे।
ये तो नतीजे बताएंगे कि आगे क्या कुछ होगा अनुराग, लेकिन जो बीजेपी की ओर से जो दो प्रत्याशी उतारे गए हैं उसमें एक समीर उरांव की जीत तय है, लेकिन दूसरे प्रत्याशी प्रदीप संथोलिया का भाग्य कैसे तय होगा, ये कांग्रेस और जो तमाम विधायक हैं वो बताएंगे।
हम्म।
हालांकि इक्यासी विधानसभा सदस्यों वाली विधानसभा में अस्सी जो हैं विधायक वो मतदाता हैं और अस्सी विधायक आज मतदान करेंगे।
जी।
ऐसे में ये कहा जा सकता है जो आंकड़े हैं, सत्ताईस का जो आंकड़ा है प्रथ-, प्रथम वरीयता का, वो बीजेपी के पास नहीं है।
हम्म। जी।
इस आंक, जादुई आंकड़े को दूसरे प्रत्याशी के लिए वो कैसे, अ, जुगाड़ कर पाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा।
अशोक, सीधा मुकाबला मौजूदा सरकार के बीच में और विपक्ष के बीच में है।
और, अ, आ-, आपको दिखाते हैं कुछ। जी जी
जी, सीधा मुकाबला जो है मौजूदा सरकार और विपक्ष के बीच में है। अगर आ, सरकार जीतती है तो फिर सरकार के पास कितना बड़ा एज होगा आने वाले चुनाव में जाने के लिए, और अगर विपक्ष जीतता है तो फिर कितना बड़ा संजीवनी का काम ये कर सकता है उसके लिए?
जी देखिए, ये सीधा मुकाबला है और यहाँ पे यहाँ देखिए, अ, जिस तरह से पिछले चुनाव में जो दो हज़ार सोलह में चुनाव हुआ था उसमें जो स्थितियां बनकर आई थी, दो सीटें प्रदीप, अ, अ, जो, अ, बीजेपी के हैं वो दो सीटें जीत पाई थी बीजेपी।
हम्म। हम्म।
और बीजेपी, अ, जिस तरह से यहां से मुख्तार अब्बास नकवी को जिता कर ले गई थी और महेश पोद्दार को जिता के ले गई थी, और कांग्रेस और जो तमाम विधायक थे उन्होंने धोखा दिया था, अ, अपनी पार्टी को। तो एक तरह से कहा जाए कि वो अगर आंकड़ा आप देखेंगे तो सीधे उस समय, अ, मुख्यमंत्री रघुवर दास की प्रतिष्ठा दांव पर थी और इस बार भी मुख्यमंत्री ने दांव लगाया है।
जी।
और यहाँ पे जो पर्यवेक्षक हैं बीजेपी की ओर से, जो पर्यवेक्षक हैं केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, वो आए हैं।
हम्म।
प्रदीप जी से जानते हैं। प्रदीप जी, धर्मेंद्र प्रधान आए हैं, बड़े, अ, चेहरे हैं और पे-, केंद्रीय पेट्रोलियम राज्य मंत्री हैं, उसके मुकाबले आपका कोई बड़ा चेहरा यहाँ दिखाई नहीं देता है, तो कैसे मैनेज करेंगे यहाँ पे?
ये वोट बड़े चेहरे से नहीं मिलने वाला है, ठीक है, ये विधायकों का वोट है और बड़े चेहरे से एक बड़ा चेहरा अगर यहाँ आया है, प्रधान जी आए हैं, माननीय मंत्री जी, तो इसका मतलब बड़ी साफ है कि कहीं ना कहीं दिल की धड़कन कितनी ज़्यादा वहाँ है, वो आप इसको बताया, इसे इसको आंका आंका जा सकता है। और धर्मेंद्र प्रधान जैसे व्यक्ति अगर इस चुनाव में आए तो समझ में आते हैं कि उसकी स्थिति क्या है। हम लोग बड़े कंफर्टेबल जोन में हैं।
ये कंफर्टेबल जोन में है और इलेक्शन एजेंट है हमारे साथ अनंत ओझा बीजेपी के, उनसे, उनसे, उनसे जानते हैं, पार्टी के ऑथराइज उनसे जानते हैं। अ, अनंत जी, कैसे जीत का आंकड़ा जुगाड़ कर पाएंगे, क्योंकि जो आंकड़े हैं वो आपकी ओर इशारा नहीं कर रहे हैं।
नहीं, देखिए, जिस प्रकार से हम लोगों ने देखा है कि जो वर्तमान में अभी देश में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने विकासवाद की राजनीति प्रारंभ की है और पूर्व में भी झारखंड, इसी झारखंड विधानसभा से दो-दो हमारे सदस्य चुन करके गए थे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, तो स्वाभाविक है कि राज्य हित में, झारखंड के हित में अधिकाधिक भागीदारी विकास के प्रति देश जो चल पड़ा है, निश्चित रूप से झारखंड में भी जो संख्या बल के आंकड़े हैं, किसी भी शेष राजनीतिक दल से अधिक संख्या हमारे पास है।
लेकिन आंकड़े, आंकड़े जो सत्ताईस का आंकड़ा है वो एक प्रत्याशी के लिए, दूसरे प्रत्याशी के लिए आपके पास नहीं है।
देखिए ना, आप देखिए किस प्रकार से उनके यहाँ संतोष है कि किसी को एक दूसरे पर भरोसा नहीं है। आप यहाँ पार्टी के अभिकर्ताओं का सूची देखेंगे तो अपने राजनीतिक दल को छोड़ करके दूसरे राजनीतिक दल के साथ लोग जुड़ाव रखे।